हम आपका स्वागत करते हैं तो आज पिर हम आपके लिए एक नए डिजाइन लेकर आए और यह डिजाइन के से बनेगा तो आए वीडियो शुरू करते हैं और जो हमारे चैनल पर नए हैं वह हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूले आज दोस्तों हम आपको इसके बारे में बताएंगे कि डिजाइन कैसे बनाएगा सबसे पहले हमने इंटू 30 cm की एक टाइल लेनी है जो की एक फूट में एक टाइल मानी जाते है ठीक है और उसके बाद हमने आप जैसे कि अभी हम आपको बता रहे हैं कि यह जो हमने डिजाइ 12 cm पर निशान लगाना है और यहां पर 21 cm पर निशान लगाना है जैसे कि यह हमने कॉर्णर बनाना है यह कैसे बनागा और यहां पर हमने सेंटर में निशान लगाना है और यहां पर अभी हमने इस सेंटर को यहां सेंटर से मिलाना है और उसके बाद जो हमने 12 संट मेट पर निषान लगा या इसको भी मिलाना यहां से हमने 20 cm पर निशान लगाना है जैसे हमने यहां से यहां पर लगाया है यहां से हमने इसको यहां पर मिलाना है और यहां इसी तरह यहां से इसको यहां पर मिलाना है और यहां पर हमने 12 cm पर निशान लगाना है और यहां से 21 cm पर निशान लगाना है और फिर हमने यह जो है उसको यहां से सेम इसी तरह मिलाना है तो यह हमारा डिजाइन है इस तरह बन जाएगा और जैसे कि अभी हमने आपको दिखाय है और उसके बाद आपने इसको सेंटर से हफ करना है जैसे कि हमने भी किया है और यहां से भी हमने इसको सेंटर से आप पर नहीं है तो जैसे कि यह यहां पर बना हुआ है इसी तरह यह आपका डिजाइन इस तरह कम्पिलीट हो जाएगा जैसे कि हमने अंड़ा देगा है अपने करके और आपके यहां डिजाइन नयुक्ति अद्य है तो एक अच्वे किया है जी से आप बड़ा पर सकते advances एहां बुस्के जेस्कि वहलंखे कि नत्तार। तो आप अगर इसको आप 10 cm into 10 cm की टाइल में इसको बनाते हो तो आपने यहाँ पर जमने कि स्टींटिमीटर किया है इसको आपने प्लस टू यहाँ पर आपने इसको बेले सेंटिमीटर करना है यह आपका इसे बनेगा इस तुस्त जायए तो हमारी वीडियो को लाइख और शेर करना नभुले और उम्हारी चैनल पर सितरह भने रही है और हम आपके लिए नए नहीं वीडियो को पना तह सरे कि हमारे डिजाइन इस तरफ कम्पिलिट हो जाएगा और आप इसको बहुत इजी ली बना सकते हो इस डिजाइन को थैंकि दोस्त कि दाएगा कर दोस्त